नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे मार्गशीर्ष महीने में पड़ने वाले गुरुवार के बारे में कि इस महीने हमें गुरुवार का व्रत कैसे करना चाहिए, किस देवी देवता की पूजा करनी चाहिए, कौन से व्रत उपवास में भोजन या फलाहार ग्रहण करना चाहिए और पाठ कौन सा करना चाहिए। और यदि आप व्रत नहीं कर सकते हैं, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, आप कोई मेडिसिन ले रहे हैं या फिर आप शुगर पेशेंट हैं, तो कैसे इस व्रत का लाभ लें, क्या-क्या इस दिन जरूर करना चाहिए, ये संपूर्ण जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। दोस्तों, आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हमें अगहन मास के गुरुवार व्रत के नियम बताएं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि हमारे चैनल पर अगहन गुरुवार के दिन हमें कैसे पूजा करनी चाहिए, उसमें क्या-क्या चीजें हमें चढ़ानी चाहिए, इस व्रत की संपूर्ण जानकारी मैंने विधिवत आपको दी है, तो वह आप जरूर देखें। और जैसे कि इस दिन कथा भी सुनी जाती है, कोई भी व्रत उपवास हम करते हैं तो उसमें कथा सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि कथाओं के माध्यम से ही उस व्रत का महत्व, उस व्रत की महिमा हम अच्छी तरीके से समझ पाते हैं। तो इसलिए मैंने आपको पहले से ही इस व्रत में सुनी जाने वाली कथा माता महालक्ष्मी की दी है, तो वो भी आप सुने। लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, तो वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए देर न करते अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं मार्गशीर्ष माह में पड़ने वाले गुरुवार व्रत के बारे में, जिसे कि आम बोलचाल की भाषा में इसे अगहन मास भी कहा जाता है। और अगहन मास में जो गुरुवार पड़ते हैं, उन गुरुवार को व्रत रखकर इस दिन माता महालक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। जैसे कि हर गुरुवार में वर्ष के पूरे जितने भी प्रत्येक गुरुवार होते हैं उनमें भगवान विष्णु की पूजा की जाती है। उसी प्रकार से अगहन मास के गुरुवार के दिन माता महालक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों की पूजा की जाती है। वैसे भी आप सभी को पता है कि भगवान गणेश के साथ में माता महालक्ष्मी की पूजा हम करते हैं या फिर श्री हरि विष्णु के साथ में, यानी माँ लक्ष्मी की पूजा अकेले नहीं की जाती है। माँ लक्ष्मी चंचला होती हैं और एक स्थान पर स्थिर रूप से विराजमान नहीं होती हैं। और ऐसी भी मान्यता है कि यदि हम भगवान विष्णु या फिर भगवान गणेश के साथ में जब भी माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं तो हमें स्थायी रूप से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। और उस लक्ष्मी को कैसे हम उपयोग करें अपने जीवन में सार्थक बनाने के लिए, यह भी ज्ञान, बुद्धि, विवेक हमें भगवान श्री हरि विष्णु और विघ्नहर्ता गणेश भगवान से प्राप्त होता है। तो इसलिए अकेले पूजा आपको नहीं करनी चाहिए। साथ ही दोस्तों, अगहन मास का गुरुवार बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है।
बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं कि हमें दीदी आप अपने घर में धन वृद्धि के उपाय बताएं, या फिर आपके घर में जो आपकी संतानें हैं वह आज्ञाकारी नहीं है, उनका भविष्य उज्जवल हो, इसके लिए भी आप ये अगहन मास का गुरुवार व्रत का संकल्प ले सकती हैं और इस व्रत को कर सकती हैं। इस व्रत को करने की बहुत बड़ी महिमा बताई गई है। हमारे घर में धन, लक्ष्मी, संतान, हमें वैवाहिक जीवन में जितने भी सांसारिक सुख होते हैं वो सभी प्राप्त होते हैं सिर्फ एक अगहन मास के गुरुवार व्रत को करने से। और जैसे कि कितने व्रत करने हैं और कैसे, तो जैसे कि अगहन मास में जितने कभी 5 पड़ते हैं और कभी 4, जैसे इस बार जो है आपको 4 गुरुवार प्राप्त हो रहे हैं और पहला गुरुवार जो है वह 25 नवंबर से शुरू हो रहा है, तो उसी दिन से आपको व्रत का संकल्प लेना चाहिए। और जितने जैसे 4 पड़ रहे हैं तो 4 आपको व्रत करने हैं, 5 पड़े तो 5 करने होते हैं। और व्रत का उद्यापन कैसे करना होता है इसकी भी जानकारी मैंने दी है, लेकिन कुछ लोग नहीं देख पाए होंगे। तो आपको जैसे कि आखिरी जब आप व्रत करें तो उस दिन उस दिन आप कर सकते हैं, क्योंकि ये महीने की महत्वता है, तो इसी महीने में आप करें। लेकिन एक बात का आप ध्यान रखें कि जब आप चौथे गुरुवार को उद्यापन करेंगे तो उस दिन आप जो है दूसरे अनाज, जैसे जो नियम में बताए गए हैं वो तो आप ले सकते हैं, लेकिन जब आपका व्रत संपूर्ण हो जाए यानी कि पांचवें गुरुवार को आप जो भी अनाज वगैरह लेना होता है उसे लेना चाहिए। बस इस छोटी सी बात का ध्यान रखते हुए गुरुवार का व्रत उद्यापन आप कर सकते हैं इसी मार्गशीर्ष के महीने में ही, क्योंकि इसकी महत्वता अनंत बताई गई है। अब हम जानते हैं कि इस व्रत में किस देवी देवता की पूजा करें। जैसे कि आप सभी को पता है कि माता महालक्ष्मी और भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करते हैं और इसमें लाल, पीले, खिले रंगों का वस्त्र हमें धारण करना चाहिए पूजा करते समय, और भगवान को भी अर्पित करना चाहिए। लाल पीले रंग की चुन्नी चढ़ानी चाहिए। इस व्रत में बहुत ज्यादा चीजें विशेष हमें करनी होती हैं, जैसे कि माँ लक्ष्मी के पूजन से पहले यानी कि एक दिन पहले ही आपको अपने घर की सफाई विधिवत तरीके से करनी होती है। और गुरुवार के दिन सुबह सवेरे स्नान करने के बाद मुख्य द्वार पर आपको हल्दी और गंगा जल से छींटा लगाकर एक रंगोली तैयार करनी चाहिए और उस रंगोली में आपको चावल के ऐपन का प्रयोग करना चाहिए या फिर आप चावल के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ऐपन की महत्वता बहुत अधिक होती है माँ लक्ष्मी के पूजन में। मैंने आपको कई वीडियो में बताया है। थोड़े से चावल को भिगो के ऐपन आप तैयार कर ले हल्दी डाल के, और फिर मुख्य द्वार पर छोटा सा रंगोली आप स्वास्तिक का निशान और थोड़े से फूल पत्तियां बना दें माँ लक्ष्मी के स्वागत में। और जहां पर आप पूजा चौकी लगाएंगे वहां भी आपको रंगोली थोड़ी सी बनानी होती है, फूलों से भी बना सकते हैं और चावल के ऐपन से भी। तो इस तरह से करके आप एक लाल कपड़ा बिछाएं, चौकी लगाएं। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की अगर संयुक्त प्रतिमा है तो वो भी आप रख सकते हैं, अलग-अलग भी रख सकते हैं।
और फिर विधिवत तरीके से आपको पूजा अर्चना करनी होती है। पूजा में आपको आंवले के फल और आंवले के पेड़ की पूजा भी करनी होती है। जैसे भगवान गुरुवार का जब हम पूजा करते हैं विष्णु भगवान की, तो उसमें केले के वृक्ष की महत्वता है, तो इसमें आंवले के फल का और आंवले के पेड़ की महत्वता बताई गई है, तो ये आप जरूर करें। साथ ही दोस्तों इसमें पाठ कौन सा करना होता है, तो पाठ में आप गजेंद्र मोक्ष का पाठ कर सकते हैं। गजेंद्र मोक्ष का पाप पाठ करने से आपके पापों से आपको मुक्ति मिलती है, जो आपने पूर्व जन्म में कर्म किए हैं और उसका ज्ञान हमें नहीं होता है और हम नाना प्रकार के दुख झेलते रहते हैं। तो ऐसे में आपको गजेंद्र मोक्ष का पाठ करना चाहिए। साथ ही आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। आप हिंदी में करें या संस्कृत में करें, जो भी सुविधा अनुसार हो वह आप कर सकते हैं। गीता का पाठ करना चाहिए। भगवत गीता का पाठ करने से हमें बहुत लाभ मिलता है और खास तौर से इस मार्गशीर्ष के महीने में आपने गीता के अध्याय में पढ़ा होगा कि भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है कि मासों में हम मार्गशीर्ष का महीना है, मासों मास मार्गशीर्ष अहम, तो इसलिए मार्गशीर्ष का महीना बहुत ही शुभकारी होता है। हमारे किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए ये व्रत और इस उपवास को करना चाहिए। अब समस्या आती है दोस्तों कि बहुत सारे लोग जो पेशेंट हैं, जिन्हें डॉक्टर ने सलाह दी है कि आप ज्यादा व्रत उपवास ना रहें, वो शारीरिक रूप से कमजोर हैं, तो वो इस दिन की महिमा, इस दिन का लाभ कैसे उठाएं? तो ऐसे में दोस्तों आप सुबह सवेरे स्नान ध्यान करें, सभी नियम को लागू करें अपने ऊपर, यानी कि आप उस दिन चोरी चुगली ना करें। उस दिन आप जो है साधारण तरीके से माता महालक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा करें, कथा जरूर सुने और खिले खिले रंगों के वस्त्र धारण करें। आप जो है लाल पीले रंगों के वस्त्र पहनकर विधिवत तरीके से पूजा करके और गजेंद्र मोक्ष का पाठ कर लें या फिर गीता का पाठ करें, विष्णु सहस्त्र, यानी कि जो भी आपको एक चुने, ये नहीं कि सारे चीज आप करने हैं, ये सब करें और अपने जो भी आपके दैनिक कार्य है वो भी करें। लेकिन आप सात्विक भोजन ग्रहण कर सकते हैं। सात्विक भोजन में आता है कि आप साधारण दाल चावल रोटी सब्जी जो भी है आप खा सकते हैं, नमक भी खा सकते हैं। और फिर पूजा करने के उपरांत और फिर संध्या के समय भी आप पूजन अर्चन करके मुख्य द्वार पर एक दीपक प्रज्वलित कर लें, माता महालक्ष्मी के पास में एक दीपक प्रज्वलित कर दें और फिर दूसरे दिन कुछ अन्न दान करके और इस तरह से व्रत आप सात्विक आहार लेते हुए भी व्रत कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पूरे दिन आप सिर्फ नमक का त्याग करें, अनाज का त्याग करके ही व्रत रख सकते हैं, ठीक है। और इस दिन आप हवन भी कर सकते हैं, जैसे कि खीर पूरी का हवन माता महालक्ष्मी की प्राप्ति के लिए बहुत ही लाभकारी होता है। तो खीर और पूरी आप बनाएं और फिर उसे अच्छे से मिक्स करके और उस माता महालक्ष्मी के मंत्रों का जप करते हुए आप हवन कर सकते हैं। आप चाहें तो चारों गुरुवार करें या फिर लास्ट वाले दिन जब आपको उद्यापन करना है तो भी आप कर सकते हैं। तो इस तरह से कुछ ना कुछ चीजें उस दिन हम विशेष करके भी इस दिन का लाभ ले सकते हैं। और कई लोगों ने पूछा था दोस्तों कि इस गुरुवार में हमें भोजन यानी कि फलाहार क्या ग्रहण करना होता है, तो आप पहले तो सुबह सवेरे जब तक पूजा ना करें कुछ भी ना खाएं। पूजा के उपरांत आप जल और फल लेते हुए व्रत की शुरुआत करें और संध्या के समय जब आपका पूजन समाप्त हो जाता है तब आप खीर और पूरी बना के माता महालक्ष्मी को भोग भी लगा सकते हैं और स्वयं भी खा सकते हैं। अब जैसे कि आप खीर पूरी नहीं खाना चाहते यानी कि अनाज नहीं खाना चाहते हैं तो आप फलाहार भी ग्रहण कर सकते हैं। पूजा आपको दोनों समय करना है। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ के यदि आप पूजा करते हैं तो अति उत्तम माना जाता है, लेकिन यदि आप नहीं कर सकते हैं तो आप अपने दिन के कार्य निपटाकर जल्दी से जल्दी पूजा करने की कोशिश करें। इस तरह से भी करके इस दिन का पूरा पूरा लाभ उठाया जा सकता है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की दोनों की कृपा आपको प्राप्त होती है। लाल पीले रंगों के फूल, अक्षत और जो है फल मिठाइयाँ आप भोग में लगा सकते हैं और खीर पूरी का भी भोग लगा सकते हैं। तो इस तरह से इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखते हुए यदि आप मार्गशीर्ष के महीने में गुरुवार का व्रत करते हैं तो माँ लक्ष्मी की असीम कृपा आपके घर में बरसती है और आपके जो है वैवाहिक सुख में कोई परेशानी है या फिर आपके जो है संतान संबंधी कोई परेशानी है, सभी प्रकार की परेशानियों का हल होता है सिर्फ एक गुरुवार का व्रत करने से। तो इस तरह से आप करें और इसका लाभ देखें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें न्यू वीडियोस के लिए। और अगहन गुरुवार व्रत से संबंधित कई वीडियो मैंने आपको पहले भी दी है, तो प्लीज आप उसे जरूर चेकआउट करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता महालक्ष्मी की।